सब्सक्राइब करिए रेसिपीज ब्लॉग यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मूंग दाल का हलवा, हलवाई लोग कैसे बनाते हैं। जो दाल का हलवा बनाने के लिए जो स्पेशल ट्रिक है वो मैं आपको बता रही हूँ। सबसे पहले क्या करते हैं, दाल को भिगोते हैं और दाल को भिगोने के बाद उसको पीस करके बराबर के घी में उसको सेक करके तैयार करते हैं और फिर दाल का हलवा आप देख सकते हो कितना बढ़िया दाल का हलवा तैयार हो चुका है। और अब आप देखेंगे सेकी हुई दाल, ये देखिए ये दाल को सेक करके तैयार कर लिया गया है। तो दो किलो सूखी दाल को भिगो करके उसको पीस करके दो किलो घी के अंदर ही सेक करके तैयार किया है। अब इसके लिए चाशनी कैसे प्रिपेयर करते हैं, दो के जी शुगर के अंदर एक लीटर पानी डाल दिया है। चिपचिपी चाशनी हो गई तो उसके अंदर थोड़ा सा कलर ऐड कर लेंगे। तो ये कलर मिक्स कर लिया है। आप चाहे तो इसके अंदर जो है ना खोया होता है मिल्क का, वो भी ऐड कर सकते हैं। तो आप कलर को अच्छे से मिक्स करेंगे और कलर को मिक्स करने के बाद में जो दाल होती है वो दाल और उसके अंदर खोया जो होता है वो मिक्स कर सकते हैं। आप भी कर सकते हैं और हलवाई लोग कई बार करते हैं। कई बार अगर वो बनाने वाले जो होते हैं जिनकी बनाई है ये दाल का, जिनके लिए हलवा बनाया जा रहा है, वो अगर ना चाहे तो बिना खोए के भी इसको बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये डाल दिए हैं सेकी हुई दाल चाशनी के अंदर और एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे और मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद में ये देखिए चिपचिपापन है, सिर्फ चाशनी के अंदर कोई तार नहीं था, सिर्फ चिपचिपापन था। और अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट के लिए पकाते ही आपका दाल का हलवा रेडी हो जाएगा। इसी स्टेज पे आपको चाहे तो मावा मिक्स करना होता है। और ये दाल का हलवा परफेक्ट हलवा हलवाई के द्वारा तैयार है। तो अब इसे बड़े से बाउल के अंदर निकाल लेंगे और थोड़ी बहुत गार्निशिंग करेंगे और बस तैयार है दाल का हलवा। तो हमारी ट्रिक्स आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.